तो स्वागत है आपका फिर से एक नए comparison वीडियो में, और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूं Infinix Smart 8 HD versus Tecno Spark Go 2024। अब ये दोनों फ़ोन जो हैं वो एक ही प्राइस रेंज में है, तो आपका ये क्वेश्चन हो सकता है, काफ़ी बार मुझसे पूछा गया है कि इन दोनों में से कौन सा फ़ोन हमें बाय करना चाहिए, क्योंकि ये फ़ोन जो है लगभग एक ही प्राइस रेंज में है, राइट। तो कौन सा फ़ोन हम बाय करें, ये क्वेश्चन है। तो चलिए इस वीडियो में इसको क्लियर कर देने वाला हूँ कि कौन सा आपको फ़ोन बाय करना चाहिए, कौन सा फ़ोन अच्छा है, राइट। तो मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem YouTube channel. Channel पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Display से। तो अगर मैं बात करूँ Display की इस Infinix Smart 8 HD में, तो इसमें एक I P S L C D आपको मिलता है जो कि 6.6 इंचेस में है और 267 पी पी आई पर बेस्ड है। 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और 500 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। लेकिन tecno spark go की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको एक I P S L C D मिलता है, 6.56 इंचेस में है, 269 पी पी आई पर बेस्ड है और 480 निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, जबकि 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इसमें भी आपको मिलता है और पंच होल Display ये दोनों हैं। तो दोनों में से कोई एक Display चूज़ करने की बात करी जाए, या फिर आपका क्वेश्चन है कि दोनों में से कौन सा Display अच्छा है, तो देखिए Display दोनों ही अच्छे हैं। camera की बात कर लेते हैं हम, तो देखिए camera जो है वो 13 एम पी में आपको मिलता है मेन camera इस Infinix Smart 8 HD में, जिसमें एक सेकेंडरी camera और आपको मिल जाता है जो कि 0.08 एम पी में है। इन्फिनिक्स ने इसके बारे में ज़्यादा डिफाइन नहीं किया है। tecno spark go की अगर मैं बात करूँ तो इसमें 13 एम पी में मेन camera मिलता है और उसके साथ एक 0.08 एम पी में सेकेंडरी camera भी मिल जाता है, जैसा कि Infinix Smart 8 HD में मिल रहा है। दोनों से ही आप फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट camera की बात कर लेते हैं तो देखिए फ्रंट camera जो है वो 8 एम पी में आपको दोनों में देखने को मिलेगा। फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो दोनों में से camera कौन से अच्छे हैं ये आपके मन में क्वेश्चन हो सकता है। तो यार दोनों के camera अच्छे हैं, कोई भी डिफरेंस इनमें मतलब नहीं है इतना ज़्यादा, तो camera दोनों की सही है इस प्राइस रेंज में। ओके, बात करें अगर हम यहाँ पर चिपसेट की, तो देखिए चिपसेट जो है वो Infinix Smart 8 HD में आपको यूनिसॉक टी सिक्स जीरो सिक्स मिलता है जो कि ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड है। और अगर मैं बात करूं tecno spark go की, तो इसमें भी आप यूनिसॉक टी सिक्स जीरो सिक्स है, ट्वेल्व एन एम पर बेस्ड है। सी पी यू दोनों में ऑक्टा कोर मिलता है और ओ एस एंड्रॉयड 13 भी आपको दोनों में मिलेगा, Infinix Smart 8 HD में भी और tecno spark go में भी। तो दोनों में से कोई एक चिपसेट, या फिर आपका क्वेश्चन हो सकता है कि अच्छी परफॉर्मेंस कौन सा फ़ोन दे सकता है, तो यार स्मार्ट 8 HD जो है वो अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे सकता है tecno spark go के comparison में, वो आपको जो है वो अच्छी परफॉर्मेंस देगा। अब ऐसी बात नहीं है कि tecno spark go जो है वो इससे ज़्यादा बेकार परफॉर्मेंस होगी, थोड़ा सा फ़र्क है लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं है। चलिए बात करते हैं अब हम बैटरी की। तो देखिए बैटरी जो है वो पाँच हज़ार एम एच का आपको मिलेगा Infinix Smart 8 HD में, जिसमें टेन वाट की चार्जिंग दी गई है, मतलब फास्ट चार्जिंग यहाँ पर नहीं दी है। tecno spark go की अगर मैं बात करूँ तो देखिए इसमें भी आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है और टेन वाट की चार्जिंग दी गई है जो कि फास्ट वास्ट नहीं है, तो लगभग एक घंटे से डेढ़ घंटा लग जाएगा फ़ोन चार्ज होने में। तो यार ये काफ़ी ज़्यादा है आज के हिसाब को देखते हुए। तो U F S two point two का सपोर्ट आपको मिलता है Infinix Smart 8 HD में, और जबकि आपको tecno spark go में जो मिलता है वो storage type E M M C five point one मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ओल्डेस्ट टेक्नोलॉजी है, आप ऐसा कह सकते हो। तो यार जो ज़्यादा अच्छा मुझे यहाँ पर लगा है वो Infinix Smart 8 HD है, जो कि प्राइस में भी कम मिल जाएगा और एक परफॉर्मेंस भी आपको अच्छी दे सकता है। तो इस तरह से मैंने आपको बता दिया है कि कौन सा फ़ोन अच्छा है, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी हो सकता है और कौन सा फ़ोन आपको बाय करना चाहिए। ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। अभी भी आप कन्फ्यूज़न में हैं तो मैं आपको बता दूं तो देखिए Infinix Smart 8 HD जो है वो पहली बात तो आपको थोड़ा सस्ता मिलता है और Tecno Spark 6 को जो है वो इससे थोड़ा सा महंगा है, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। वैसे अगर आप चाहें तो इसको भी बाय कर सकते हैं, लेकिन जो मेरा रिकमेंडेड फ़ोन है वो Infinix Smart 8 HD है और इसका बाय लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोनों में से आपको कोई फ़ोन बाय करना है तो लिंक यूज़ कर सकते हैं आप। So thanks for watching this video.